pakistan में बाढ़ का कहर टूट पड़ा है। एक तिहाई pakistan पूरी तरह से डूब चुका है। गली मोहल्ले पानी पानी हो गए हैं। sindh से लेकर baluchistan तक कई राज्यों में हालात बेहद खराब हैं। अब तक ग्यारह सौ से ज्यादा लोग जान गंवा चुके हैं और करोड़ों लोग बेघर हो चुके हैं। बाढ़ से हालात इतने बिगड़ गए हैं कि pakistan में अब लोग भूखे सोने को मजबूर है। pakistan के नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी हर रोज रिपोर्ट जारी करती है। लेटेस्ट अपडेट के मुताबिक पिछले चौबीस घंटे के अंदर बाढ़ के चलते पचहत्तर लोगों ने जान गंवा दी, वहीं चौवन लोग घायल बताए जा रहे हैं। इनका इलाज अलग अलग अस्पतालों में चल रहा है। बाढ़ से अब तक मरने वालों की संख्या एक हजार एक सौ छत्तीस पहुंच गई है और करीब तीन दशमलव तीन करोड़ लोगों को अपना घर छोड़ना पड़ा है। पाकिस्तानी जलवायु परिवर्तन मंत्री शोरी रहमान ने इसे दशक का सबसे भयावह मानसून कहा है। वहीं pakistan के वित्त मंत्री मिफ्ताह इस्माइल ने बाढ़ को लेकर बयान जारी किया है। उन्होंने कहा है कि बाढ़ के कारण pakistan की अर्थव्यवस्था को दस अरब अमेरिकी डॉलर तक का नुकसान हुआ है। करीब दस लाख घर पूरी तरह या आंशिक रूप से क्षतिग्रस्त हो गए हैं। करोड़ों लोगों को पीने के लिए साफ पानी नहीं मिल रहा। इसके साथ ही करीब सात दशमलव एक नौ लाख पशु भी मारे गए हैं और लाखों एकड़ उपजाऊ भूमि लगातार बारिश से जलमग्न है। pakistan के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने हालात पर चिंता जाहिर की है। शहबाज ने दुनिया से मदद मांगी है। संयुक्त राष्ट्र में सेक्रेटरी जनरल के प्रवक्ता स्टीफन दुजारिक ने कहा है कि pakistan में लगातार बारिश हो रही है, ऐसे में स्थिति और भी ज्यादा खराब हो सकती है। pakistan की तरफ से एक सौ साठ मिलियन डॉलर फंड की मांग भी यू एन से की गई है।